Hello and welcome to the IYF Education and initiative taken by the Indian Youth Foundation.
तो गाइज आज हम पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी का चैप्टर टू, अम्ल क्षारक एवं लवण। ये इस चैप्टर का पार्ट वन है, ठीक है। इसके अंदर जो हम डिस्कस करेंगे वो करेंगे बेसिकली इंट्रोडक्शन होगा अम्ल एवं क्षारक का, ठीक है, कि अम्ल क्या होते हैं और हम उसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, ठीक है। वैसे क्षारक क्या होते हैं उसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। और तीसरा जो टॉपिक हम इसमें पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे कि इंडिकेटर्स यानी कि सूचक किसे कहते हैं और कितने टाइप के होते हैं और वो किस तरीके से हमें पता लगता है कि क्या कोई एसिडिक, कोई भी पदार्थ एसिडिक है या बेसिक। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अम्ल की। तो अम्ल क्या होता है, हाउ कैन वी आइडेंटिफाई, हम कैसे पता लगाएं कि कोई भी चीज़ जो है वो क्या है, अम्ल है या क्षारक है। तो सबसे पहली बात, अम्ल का पता लगाने के लिए हम देख सकते हैं कि अगर वो टेस्ट में खट्टे हो, ठीक है, तो उसे हम क्या कहेंगे, अम्ल कहेंगे। दूसरा, अगर नीले लिटमस पेपर में आप उसको डालते हो, ठीक है, तो वो किस में कन्वर्ट हो जाए, रेड में, तो उसे हम क्या कहेंगे कि वो अम्ल है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा अगर हम बात करें कि अगर ये जलीय विलयन के रूप में हो, ठीक है, तो जलीय विलयन में हमेशा कौन से आयन को शो करते हैं, तो एच प्लस आयन को ये शो करते हैं, ठीक है। और जो अम्ल है वो अंग्रेजी में एसिड वर्ड है, और एसिड जो है वो किससे बना है, लैटिन भाषा के एक शब्द से लिया गया है, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है, खट्टा। समझ में आया? यहाँ पर आपको वन मार्क्स में पूछा जा सकता है स्ट्रॉन्ग यानी कि प्रबल अम्ल कौन से होते हैं और दुर्बल कौन से होते हैं। तो प्रबल जो होते हैं वो होते हैं एच सी एल हो गया आपका, H two S O four हो गया और नाइट्रिक एसिड हो गया, ठीक है, एच एन ओ थ्री, ठीक। उसके अलावा क्या है, कमजोर अम्ल कौन से होते हैं या दुर्बल अम्ल, तो वो होता है एथेनोइक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ठीक है, और ऑक्सैलिक अम्ल। ऑक्सैलिक अम्ल जो है वो टमाटर में पाया जाता है, लैक्टिक अम्ल आपका काम है, आप देखो कहाँ पाया जाता है, ठीक है, ट्राई करो आप भी, ठीक। वैसे एनसीईआरटी में दे रखा है, आप देख लेना। अगर हम बात करें कि सांद्र अम्ल किसे कहते हैं या तनु अम्ल किसे कहते हैं, तो मैं सबसे पहले चाहूँगा कि आप लोगों ने इसका वर्ड का मतलब पता लग जाए कि सांद्र क्या है और तनु क्या है, ठीक है। तो सांद्र मतलब कभी भी सांद्र वर्ड आए ना तो वहाँ पे समझ लेना जो वाटर है ना, यानी जल जो है उसकी मात्रा क्या होगी, कम, और तनु में क्या होगा, जल की मात्रा ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर क्या लिखा है, सांद्र अम्ल। तो इसी से इसकी डेफिनेशन बनेगी कि जिसमें अम्ल की मात्रा अधिक होती है, ठीक है, और जल की मात्रा कम, तो उसे हम क्या कहेंगे, सांद्र अम्ल कहेंगे। और तनु अम्ल में, तनु अम्ल क्या होता है, तो भाई सीधी सी बात है, जल की मात्रा क्या होगी उसमें अधिक होगी, तो यानी किसकी कम होगी, जो उसके साथ में प्रोडक्ट लिखा हुआ है यानी अम्ल। तो हम कह सकते हैं जिसमें अम्ल की मात्रा कम हो, ठीक है, और जल की मात्रा अधिक हो, उसे हम क्या कहेंगे, तनु अम्ल कहेंगे, ठीक है। कुछ हमारे आसपास में जो फूड होते हैं उससे भी एसिडिक देख सकते हो आप, जैसे यहाँ पे अचार हो गया, ब्रेड, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्षारक का। क्षारक किसे कहते हैं, तो बेसिकली अगर हम टेस्ट की बात करें तो क्षारक टेस्ट में कैसे होते हैं, कड़वे होते हैं, ठीक है। अगर हम देखो लाल लिटमस पेपर डालते हैं इसमें, ठीक है, तो ये लाल लिटमस को किस में कन्वर्ट कर देते हैं, नीले में, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। उसके अलावा क्या है कि जैसे एसिड जो था वो एच प्लस आयन शो करता था जलीय उसमें विलयन में, ठीक है, ये क्या शो करता है, ओ एच नेगेटिव आयन, ठीक है। और अगर हम बात करें प्रबल क्षारक की, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड हो सकता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये जो है ये स्ट्रॉन्ग क्षारक होते हैं, ठीक है।
और जो दुर्बल क्षारक है वो है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ठीक। एक क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि क्षार किसे कहते हैं, तो कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्षार और क्षारक में अंतर क्या है। तो भाई कोई अंतर नहीं है, एक छोटा सा बेसिक सा है कि जो कोई क्षारक, ठीक है, अगर वो जल में घुल जाए तो उसे हम क्या कहेंगे, क्षार। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और पुट होता है, क्या सभी क्षार क्षारक होते हैं? तो आप कहोगे हाँ, सभी क्षार क्षारक होते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा जाता है, क्या सभी क्षारक क्षार होते हैं? तो आप कहोगे नहीं, सभी क्षारक क्षार नहीं होते। क्यों? क्योंकि भाई सभी के सभी क्षारक जल में घुलनशील नहीं होते, ठीक है। अगर आपसे क्षार के एग्जाम्पल पूछे तो आप ये सारे दे सकते हो, sodium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide, ठीक है। ये कुछ कॉमन एग्जाम्पल है जो हमारे घर के अंदर यूज होते हैं, ठीक है, जैसे आपका हो गया साबुन, सर्फ वगैरह वगैरह जो है, ठीक। अब बात करते हैं सूचक, ठीक है, या अम्ल क्षारक सूचक, दोनों में से कोई भी आता है तो दोनों मतलब सेम ही है, ठीक है। तो सूचक किसे कहते हैं? तो सूचक को इंग्लिश में कहते हैं इंडिकेटर। इंडिकेटर मतलब किसी चीज़ का इंडिकेशन देना। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि सूचक क्या होता है कि कोई भी दिए गए विलयन में, ठीक है, वो बताता है कि उसमें क्या उपलब्ध है, वो जो उसकी प्रकृति है वो अम्लीय है या क्षारकीय है, ठीक है। अब ये कैसे बताता है? तो कई बार इसके रंग में परिवर्तन होता है या इसके गंध में परिवर्तन होता है, ठीक है, या तो उसके मीडियम जो क्षार के माध्यम है उसमें परिवर्तन हो जाता है, ठीक। अगर हम बात करें सूचक के प्रकारों की, तो सूचक को हम बेसिकली क्या कर सकते हैं, तीन प्रकार में बांटा जा सकता है, ठीक है, प्राकृतिक सूचक, कृत्रिम सूचक और गंधीय सूचक, ठीक। प्राकृतिक मतलब जो नेचुरली हमें प्राप्त होते हैं, यानी ऐसे सूचक जो प्रकृति से हमें प्राप्त होते हैं हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक सूचक कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे लिटमस, लाल पत्ता गोभी, ठीक है, हाइड्रेंजिया, हाइड्रेंजिया का फूल, ठीक है, हल्दी। अगर हम बात करें कृत्रिम या संश्लेषित की, तो ये वो होते हैं जो मानव द्वारा निर्मित होते हैं, ठीक है, जैसे मैथिल ऑरेंज और फिनोफिथलीन, ठीक है। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे कि इसमें कैसे क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। और गंधीय सूचक क्या होते हैं, जैसा कि पता लग रहा है हमें गंध, यानी कि बेसिकली क्या है कि जब हम इनको अम्लीय क्षारक में डालते हैं तो इनकी गंध में कई बार परिवर्तन आ जाता है, जिससे हमें पता लगता है कि ये अम्लीय या क्षारकीय पदार्थ है। तो यानी ये गंध द्वारा बताते हैं, तो इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, गंधीय सूचक कहते हैं। जैसे कि प्याज हो गया, लौंग का तेल हो गया, ठीक है। अगर हम बात करें कि वन मार्क्स में आपसे पूछा जा सकता है कि भाई बताओ फिनोफिथलीन या लिटमस में क्या चेंजेस आता है, तो लिटमस पेपर जो है, ठीक है, अगर वो एसिडिक होगा तो वो लाल कलर का हो जाएगा, ठीक है, अगर ब्लू है तो, और अगर बेसिक होगा तो क्या हो जाएगा, रेड वाला ब्लू हो जाएगा। और एक बात यहाँ पे ध्यान रखना कि अगर रेड लिटमस पेपर है और उसको आप एसिड पे लगा रहे हो तो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, ठीक है। सिमिलरली ब्लू लिटमस पेपर है और उसको आप बेस पे लगा रहे हो यानी क्षार पे लगा रहे हो तो वहाँ पर भी कोई भी परिवर्तन देखने को आपको नहीं मिलेगा। लाल पत्ता गोभी का रस अगर लगाते हो, ठीक है, अम्ल में, तो उसका रंग कैसा रहेगा, लाल रहेगा। और वही पत्ता गोभी को अगर आप क्षार में डालते हो तो उसका रंग कैसा हो जाएगा, हरा।
ठीक है। अगर हम बात करें हल्दी की तो हल्दी में कोई भी बदलाव नहीं होता अगर अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाएं, जबकि हम क्षार के साथ अभिक्रिया करवाते हैं तो उसका रंग लाल हो जाता है। आपने देखा होगा आपके घर में अगर चूना हो तो अगर चूने को आप हल्दी पर डाल के देखना, ठीक है, तो वहाँ पर आपको क्या होगा, उसके कलर में चेंज देखने को मिलेगा। या अगर हम हमारे शर्ट पे या कपड़ों पे हल्दी लग जाती है, आपने देखा होगा कि अगर आपकी मम्मी उस पर साबुन लगाए तो उसका रंग कैसा हो जाता है, लाल। क्यों? क्योंकि साबुन जो है वो क्या है, एक बेस है, ठीक है, जबकि वो जो हल्दी है वो उससे रिएक्ट करता है और वो बताता है कि वो एक्चुअली में साबुन का जो वो है नेचर वो कैसा है, बेसिक है या क्षारकीय है, ठीक है। हाइड्रेंजिया का फूल जो होता है, ठीक है, उसका अगर रस निकालोगे तो वो जो रस है अगर अम्ल में डालोगे तो उसका रंग कैसा हो जाएगा, नीला, और सिमिलरली क्षारक के साथ क्या हो जाएगा, गुलाबी, ठीक। अगर फिनोफिथलीन की बात करें, ये जो है कृत्रिम सूचक है, ठीक है, अगर इसको हम डालते हैं एसिड में तो इसमें कोई भी कलर में चेंज देखने को नहीं मिलेगा, यानी कलरलेस रहेगा, जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को लग रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर मान लो कि इसमें अगर हम डालते हैं बेस, ठीक है, तो इसका रंग कैसा हो जाएगा, गुलाबी, देख सकते हो आप यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें मैथिल ऑरेंज की, तो वैसे अगर उसको हम एसिड में डालेंगे तो उसका रंग कैसा हो जाएगा, लाल, जबकि बेस में उसका रंग कैसा हो जाएगा, पीला, ठीक है। और प्याज के उसमें बात करें तो अगर वो एसिड के साथ डालोगे तो उसकी गंध जो है तेज़ी से निकलेगी, ठीक है, जबकि बेस के अंदर कोई भी गंध नहीं आएगी, ठीक है। वैनिला, वैनिला में क्या है कि उसके गंध में परिवर्तन नहीं होगा अगर हम एसिड में डालें, जबकि अगर हम उसको बेस में डालते हैं तो उसमें से स्मेल आना बंद हो जाएगी, ठीक है। सिमिलरली लौंग के अंदर भी यही प्रोसेस होती है।
गाइस, ये हमारा इंडियन यूथ फाउंडेशन है जिसके द्वारा हम ज़रूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं। तो अगर आप भी इसमें अपना सहयोग देना चाहते हैं तो प्लीज़ दें तथा हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो करें, फेसबुक, इंस्टाग्राम और so guys, thank you for listening. Please like, share and subscribe our channel.